Hello everyone, welcome back to Remarkable Studies. आज जो हम वीडियो डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ वो है नीड ऑफ Inclusive Education. ये टॉपिक आपको मिलेगा B.ED के सब्जेक्ट का, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे कि वाई नीड मतलब क्या ज़रूरत पड़ी, क्यों ज़रूरत पड़ी, why it become essential to introduce the concept of inclusive education. ऐसे क्या रीजंस थे जिस वजह से Inclusive Education को लॉन्च करना इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया, या Inclusive education को डिफरेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में इशू करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्यों हो गया। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को कर लीजिए लाइक, शेयर एंड चैनल को भी कर दीजिए सब्सक्राइब, सो that आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। सब्सक्राइब के बटन के साथ ही आपको एक बेल आइकन नज़र आ रहा होगा, वहाँ पे उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हमारे चैनल पे कोई वीडियो आए you will be notified about the video quickly. चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब हम मूव करते हैं अपने लेसन पे। सबसे पहले meaning of inclusive education, already I have discuss this meaning in detail in a separate video. Video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, बट फिर भी मैं ब्रीफ में आपको बता देती हूँ Inclusive Education होता क्या है। देखो, जो Inclusive Education है वो दो वर्ड से मिलके बना है, इंक्लूसिव प्लस एजुकेशन। इंक्लूसिव का मतलब है इंक्लूड करना और एजुकेशन का मतलब है पढ़ाई। Inclusive education का मतलब हुआ फिर कोई भी बच्चा पढ़ाई से वंचित ना रहे। यहाँ पे मेनली फोकस किया गया डिसेबल्ड चिल्ड्रन की तरफ। डिसेबल्ड चिल्ड्रन मतलब जैसे कि कई स्टूडेंट्स में मेंटली इल होते हैं, कईयों की आँखों में कोई डिफेक्ट होता है, कोई बोल नहीं पाता, कोई सुन नहीं पाता, किसी के हैंड मूवमेंट प्रॉपर नहीं होती, ऐसे बच्चों को डिसेबल्ड चिल्ड्रन कहा जाता है। इन बच्चों को टाइमली प्रॉपर एजुकेशन मिले, इस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए जो है वो इशू किया गया है कंसेप्ट ऑफ Inclusive Education, ताकि किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम ना हो इन स्टडी और उनको बिना किसी रुकावट के अप्रोप्रिएटली जो स्टडी है उनकी कंटिन्यू होती रहे। बच्चे पढ़ लिख जाएँगे तो in future they will get a job, उनको जॉब मिलेगी और अपना फ्यूचर जो है वो सिक्योर अपने आप कर पाएँगे। इन सारी चीज़ों को प्रमोट करने के लिए एक कंसेप्ट लॉन्च किया गया Inclusive Education. इससे पहले हम एक टॉपिक डिस्कस कर चुके थे जिसमें हमने Inclusive Education की इम्पोर्टेंस डिस्कस की थी कि Inclusive education इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों है। उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो भी वीडियो को एक बार स्टडी कर सकते हैं। आज हम स्टडी करेंगे नीड।
कि आखिर ऐसे क्या कारण थे जिनकी वजह से Inclusive Education को लॉन्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन गया, इम्पॉर्टेंट बन गया। नीड, जब भी आपके पास नीड आएगी you will always answer the question why. आप वहाँ पे क्वेश्चन जो है वो वाई का आंसर प्रोवाइड करते हैं। चलिए सबसे पहला पॉइंट देखते हैं क्या है, no consideration of disabled children. अब एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए काफ़ी सारे प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए। राइट टू एजुकेशन आया हमारे पास, फिर बच्चों को एजुकेशन दी जाए, बच्चे स्कूल में आए, बच्चे पढ़ाई लिखाई करें, मिड डे मील स्कीम भी लॉन्च की गई। बहुत सारे प्रोग्राम्स गवर्नमेंट द्वारा जो थे वो लॉन्च किए जा रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं जो डिसेबल्ड बच्चे हैं उनके लिए कोई प्रोग्राम नहीं आ रहा था जो कि इन बच्चों को भी एजुकेशन सिस्टम में लेके आए। इसलिए गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम Inclusive Education जो है वो स्टार्ट कर देते हैं, जिसमें ये प्रोविज़न हम डालेंगे कि एबल्ड है चाहे वो डिसेबल्ड है, वो एक ही स्कूल में बैठ के आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। जो डिसेबल्ड बच्चे होंगे उनको कुछ एडिशनल फैसिलिटीज़ हम अपने इंस्टीट्यूशन में प्रोवाइड करते जाएँगे, जिससे उनको जो है वो कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इस चीज़ को मोटिवेट करने के लिए, इस चीज़ को कंप्लीट करने के लिए उन्होंने गवर्नमेंट ने Inclusive Education का कंसेप्ट जो था वो लॉन्च किया गया, जिसमें कि आ, मैं ये फिर ये चीज़ रिपीट कर रही हूँ, मेन फोकस दिया गया डिसेबल्ड बच्चों की एजुकेशन पे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास डिप्रेशन। और डिप्रेशन का मतलब है यहाँ पे कि जो कई बच्चे होते हैं वो पढ़ना चाहते हैं, वो स्कूल में जा रहे हैं नॉर्मल स्कूल में, लेकिन बच्चे बाकी उनके साथ कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हैं, उनको तंग कर रहे हैं या ऐसा कोई सिनेरियो है, लेकिन वो बच्चा पढ़ना चाहता है लेकिन वो स्कूल जाने से भी घबराता है। इस तरीके से वो बच्चा जो है वो डिप्रेस्ड हो जाता है कि मैं पढ़ाई करना चाहता हूँ लेकिन ये सोसाइटी मुझे नहीं पढ़ना पढ़, पढ़ने दे रही, या स्कूल में कुछ ऐसी चीज़ हो गई जिसका डर बैठ गया उस बच्चे के माइंड में। इस ऐसे इस तरीके से वो बच्चे अपनी पढ़ाई से दूर हो जाते हैं। इस तरीके के बच्चों को स्पेशली प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने ये प्रोग्राम जो था वो लॉन्च किया, ताकि ऐसे बच्चों को प्रॉपरली एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड की जाए। सेपरेट स्कूल्स बना दिए गए, सेपरेट फैसिलिटीज़ लॉन्च कर दी गई गवर्नमेंट द्वारा। सरकार ने बोला कि फंड्स हम प्रोवाइड करेंगे बच्चों के लिए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ओपन करिए, बच्चों की पढ़ाई को कंटिन्यू करिए। इस तरीके से जो बच्चे डिप्रेस्ड हो गए थे, डिसेबल्ड चिल्ड्रन, उनके लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गई। नेक्स्ट है हमारे पास point maximum participation of लर्नर्स। अब एजुकेशन सिस्टम था, उसमें हमें चाहिए थे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो पार्टिसिपेट करें, इसलिए सेपरेट इंस्टीट्यूशंस ओपन किए गए, उनके लिए फैसिलिटीज़ इंट्रोड्यूस की गई ताकि बच्चों को स्कूल आने में किसी भी तरीके का कोई डर ना लगे। उनको बैठने में प्रॉब्लम होती है, उनको कुशन वाली चेयर्स दे दी गई। बच्चों को चलने में प्रॉब्लम होती है तो उनको क्रचेस प्रोवाइड कर दिए गए, या स्कूल में जितनी भी दीवारें हैं उनके साथ बार्स लगा दी गई ताकि बच्चे जो हैं वो इन बार्स को पकड़ के आगे जो है वो चलते जाएं। इस तरीके की फैसिलिटी स्कूल्स में प्रोवाइड की जानी स्टार्ट कर दी गई ताकि बच्चे जो हैं वो maximum to maximum educational institutions में पार्टिसिपेट करते जाएं। नेक्स्ट है हमारे पास topic development of self confidence. Main motive inclusive education का यही था कि बच्चों में maximum to maximum confidence buildup हो। हाँ जी, उनके माइंड में डर है कि वो पढ़ाई कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, कैसे वो अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होंगे। तो स्कूल में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं जो उनका मोराल बूस्ट करती हैं, जो उनके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करती हैं, ताकि बच्चे जो है वो कॉन्फिडेंट हो जाए अपने आप में और फ्यूचर जो है वो उनका हो जाए पूरे तरीके से secure. They will become self confident, जिससे उनका जो फ्यूचर है वो अप्रोप्रिएटली हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा अच्छा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स। हर एक बच्चे के पास बेसिक राइट्स हैं। बेसिक राइट मतलब राइट टू एजुकेशन। और Inclusive education का मानना ये था कि बच्चे जो है वो अपने राइट टू एजुकेशन से वंचित ना रह जाएं, स्पेशली डिसेबल्ड चिल्ड्रन। इसके लिए उनके लिए सेपरेट स्कूल्स खोले गए, सेपरेट एजुकेशनल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई उनको, ताकि उनका जो ये बेसिक फंडामेंटल राइट है वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो और वो भी पढ़ लिख के अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हों और अपनी फैमिली के लिए फ्यूचर में अच्छी से अच्छी इनकम जो है वो अर्न कर पाएँ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास responsibility. Inclusive education concept is being introduced in the school to make the children more responsible. ये कंसेप्ट इसलिए लॉन्च किया गया ताकि चिल्ड्रन जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या बन सके, रिस्पॉन्सिबल बन सके। अब जब भी स्कूल होता है, आपको पता है कि स्कूल में पढ़ाई तो नहीं होती अकेली, उसके अलावा और बहुत सारी एक्टिविटीज़ बच्चों से करवाई जाती है, काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन्स कराए जाते हैं, काफ़ी सारे और एक्टिविटीज़ स्कूल में करवाई जाती हैं ताकि बच्चों में जो लेवल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इंक्रीज़ होता जाए, बच्चों में कुछ अपने लेवल पे करने की हिम्मत जो है वो डेवलप हो जाए। इस तरीके की एक्टिविटीज़ की भी ज़रूरत थी, इसलिए भी Inclusive education का कंसेप्ट लॉन्च किया गया कि बच्चों के साथ कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ उनके स्कूल में करवाई जाएं कि बच्चे अपने लेवल पे रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉलो करें और काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ को अंडरटेक करके अप्रोप्रिएट डिसीजंस वो अपनी लाइफ में ले सकें।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास learner centred teaching. Learner centred teaching हमने इम्पोर्टेंस में भी इस चीज़ पे बात की थी कि एजुकेशन सिस्टम ऐसा बनाया गया, प्रोग्राम ऐसे लॉन्च किए गए, पढ़ाई के लिए जो टाइम टेबल था वो ऐसा बनाया गया कि बच्चों की नीड को ध्यान में रखा जाए। बच्चे अलग अलग क्लास बनाई गई, जिनको देखने में प्रॉब्लम है उनको उनकी अलग क्लास होगी, उनकी क्लासेस में प्रोजेक्टर्स लगाए जाएंगे ताकि उनको देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो, वो आराम से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकें। जिन बच्चों को बैठने में प्रॉब्लम होती है उनके लिए स्पेशल स्टूल्स बनवाए गए, वो क्लास अलग है ताकि बच्चे कंफर्टेबली वहाँ पे बैठ के काम कर सके। अब कुछ बच्चे मेंटली रिटार्डेड होते हैं जो बिल्कुल भी अच्छा बुरा या पढ़ाई लिखाई नहीं कर सकते अपने लेवल पे। ऐसे बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ रूम बनाया गया कि बच्चे आएँ, एक्टिविटीज़ करें ताकि वो कुछ ना कुछ अपने लेवल पे हल्का फुल्का सा डेवलप हो सके, कि वो पेरेंट्स पे बर्डन ना हो, बल्कि अपने लेवल पे कोई ना कोई काम वो है वो कर सके। इसलिए Inclusive Education ने ये ख़ास तौर पे इस चीज़ पे ध्यान दिया कि जो अप्रोच है वो लर्नर सेंटर्ड होनी चाहिए, बच्चों की कमियों को दूर करना है, उसके अकॉर्डिंग ही हमने अपने एजुकेशनल प्लान्स, एजुकेशनल प्रोग्राम्स जो है वो इंट्रोड्यूस करने हैं। यहाँ पे हमारे पॉइंट्स होते हैं कंप्लीट, जिसमें हमने डिस्कस किया नीड ऑफ Inclusive Education की ऐसी क्या रीजंस थे जिनकी वजह से ये चीज़ कंसिडर की गई कि Inclusive Education जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। If you want to add any point in this topic you can add. अगर आपके माइंड में कोई कन्फ्यूजन है you can comment below the point that you think you can add in this topic, then I will assist you and tell you whether the point is correct और नॉट। तो घबराइए बिल्कुल भी मत। अगर आपके माइंड में कोई एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं you can mention those points in the comment section. ठीक है जी, चलिए फिर अगर आप, मैं फिर से आपको बोल रही हूँ कि चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करिए। It will motivate me and my team to prepare more and more content for you. क्योंकि जब सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं, जब हमें फीडबैक पॉजिटिव मिलता है तो अपने आप में कॉन्फिडेंस, मोटिवेशन खुद ब खुद आ जाता है कि और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा से अच्छा कंटेंट हम लेके आएँ आपके लिए, ताकि आपकी पढ़ाई भी अच्छे तरीके से होती जाए और हमें बच्चों का सपोर्ट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिलता रहे। इस चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेसन में। Thank you.